दिलेव में हमारा संगटन चल रहा है, साड़े तीन हजार तैसिलों में हमारा संगटन चल रहा है, बाइस हजार लोग में हमारा संगटन चल रहा है, देड़ लाग गाउं में हमारा संगटन चल रहा है, अब हम लोगों ने निर्ड़ी किया ये परिवर्थन यात्रा इस साल 2018 में 441 दिलों में चलेगी और अगले साल 556 दिलों में चलेगी औरव ये इस साल से ये परिवर्थन यात्रा 2028 साथ साल तक लगाता चन लेगी उससाथ साल तक हर साल में चलेगी और में 6 मैंने यांपरन चलेगी आँऑ अर ये मैंने परिवर्थन यात्रा और छे में आंगोरा और इसका हमारा जो लक्ष है वो लक्ष है कि छे लाग गाउं तक हम अपना संगडन फैलाना चाहते हैं जबी छे लाग गाउं तक हमारा संगडन फैल में आख जहां हमारी दोग निमास करते हैं तो छेला गाओं में संगड़न खैलाना होगा जिससे भावोलिक नेटवर्किंग होगा और उसके बाद में जो सोचिल नेटवर्किंग है जिसके अंतरगत ब्रामरबादी समाज युगस्ता ने हमारे दोगों को छे अजार जाती के टुपडों में बाठा तो हमारा ये दूस लगते हैं कि छे अजार जाती के लोगों को जगाना होगा और जगे हुए लोगों को जोड़ना होगा जोड़ने के बाद शक्ती का निर्मान करना होगा शक्ती का निर्मान करने के बाद शक्ती का संचय करना होगा और संचय दशक्ती को उचित और समुचित समय पर उबयो साथियों जब ये परिवर्तन यात्रा निकाली गई है तो निश्चितुरुप से ये बताया जाना बहुत ज़रूरी है कि परिवर्तन यात्रा कि इस खास मक्सद से निकाली गई है साथियों परिवर्तन यात्रा निकालने के पीछे बहुत खास मक्सद है उस मक्सद को समझने के लिए हमें देश की परस्तिती को जानना होगा देश के परस्तिती को समझना होगा देश में आज क्या परस्तिती है आज लगभग सेवन्टी वन इयर होगे अंगाली को नासिल करने के बाद 70-1 यह होने के बाद में आज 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 देखेंगे पर सिभी किसना गभी हो गई है जिनकी संख्या साथे दी परसेंट रहें ब्रामौ की संख्या इन लोगों ने देश पर कभजा कर लिया साथियोग ब्रामौ ने इस देश पर कभजा कर लिया है यह कभजा कैसे कर लिया है कानून और सविधान के फिरोद में जाकर कर लिया है इनों ने कानून और सविधान के फिरोद में जाकर कभजा कर लिया है अगर देश में इमानदारी से चुनाओं करवाया चाय वह ब्राह्मन ग्लामबंचाइद में पंच नहीं चुन सकता साड़े तीन परसें संक्या से ब्रामन अपना ग्राम बंचायद में पंच नहीं चुन सकता जो लोग पंच नहीं चुन सकते दो गाउं का सरपंच बनाने लाइक नहीं है जो इस देश का गाउं का सरपंच नहीं बना सकते उन लोगों ने देश की पंचायद का प्रधानमंत्री बना दिया है ब्रामनों ने जिनकी संक्या साड़ी परसेंड है उन्होंने देश के पंचायद का प्रधानमंत्री बना दिया है अब इस लिए देश की पंचायत का प्रधान मंत्री बना दिया है अब इसका मतलब यह है कि आज जो लोग इमान्दारी से पंचायत में सरफ़ नहीं बना सकते बेमारी से उन्होंने देसके पंचाइद Đ топ पर उन्होंने अपना पुर्ण मंत्री ठोप दिया है ओमगले के लिए लेक क्या कि थोपने के लिए जक्ठruck पुर्ण मंत्री फोपने के लिए वरामों ते पांच पांच नैसम्ही लेफ्ल की पार्टिया अखेलिये रामरौँ की है मैं कमिन varitे नहीं कहता कि कि अंपण लोगों को पता नहीं हैird मैं 27 का हूँ कि देश में पांच आज लेफ्ल की पार्टिया थन नायों की पार्टिया है मगर यह जानगारी पड़ेविके ब्रामनों के पास नहीं है पड़ेविके ब्रामन के पास पड़ेविके बहुजलों के पास नहीं है A.C.S.T.O.B.C. माइनर्डी के जो पड़ेविके लोग है उन लोगों के पास जानगारी नहीं है अल्पड दुबू के पास तु जानकारी का सवाल ही नहीं है पांच पांच नैस्टनल लेलों की पार्टिया अठासो पचासी को नैस्टनल कॉंग्रेस बनाई नैस्टनल कॉंग्रेस इसने बनाई चटरदी, मुकरदी, बैनरदी, बोखले, तील, आगरकर इन लोगों ने कॉ कंग्रेस की स्थाथना की निया, कंग्रेस ने आने का, उन्होंने कहा कि ये इस में आने वादा नहीं हू कॉंग्रेस में रखके रखाो अब इस वह से हमें पता चला कि कांगरेश द्रामनों का संड़ता है साथ हो दूधरा संड़ता है दूसरा सक्लेर भारती कर्मिश्ट पर्थी, षुरारो ढंगे, ऐक वांगर रामन था मौंबे में उसने बना है। तीस्री पर्थी मावस्वाली टोनожно पर्थी एयलास नमेदी पर्थी, नमाम का याती का प्रहवन था। और बीस्रीं ककेला उसने बना है। चौफी पार्टी भार्थी ए जनता पार्टी आरुसस ने बना ही। आरुसस सब्सेज पहरे जो पार्टी बनाई उसका नाम था जनसंग, उसका पहला ढ़ेचर अध्य दिज्टा नाम था शामावासागुक्ष assessment,va deficiency. जनसंग को अटल विहारी अडवानी ने कौन जनता पार्टी में विवाग हुआ विवाग होने के बाद जनता पार्टी में विवाग होने के बाद अटल विहारी अडवानी बहार आये और असी ने उनों ने भार्तिय जनता पार्टी नाम की पार्टी बना है। और भार्तिय जनता पार्टी का पहला हाथी अध्याट पंडी कच्छल की हाईवाँ चलिए। विव्रामन। पाच्छी नेशनल लेवल की पार्टी टुरुणमौन कॉंग्रेस। बंगाली ब्रामन। मम्ता बेनल्डी पिछले साथ 2017 में चुनाव आयो ने उसके पार्टी को मानेता दे। वही पाच पार्टी अगरामनौ की। संक्या कितनी साड़े तीन परसे। संक्या साड़े तीन परसे। चुनाव आयो चुनाव करवानी के लिए कानून बनाया। पीपल्स रेप्रसेंटेटिव हैं। उस कानून में लिखा गए छे परसेंट वोट। जब तीन राज्यों में किसी पार्टी को पढ़ेंके। वह पार्टी नैस्नल लिवल्स की पार्टी मानी जाेगी। मगर भराम़ों की तो संक्या साड़े तीन परसेंट है। ज boss काहँ से आखे। इसका हधलप यह है के भरामनों ने, यह जो सारे तीन परसेंट गोट हैw साड़े तीर पर से घूट वाले लोगों एपृटी नभी नेशनल लिवल की पारटी नहीं बन चकती , मगर उनोंने पांच- anyway की पारटीया बनाए तो आद पांच पांच नेशनल लेवल की पारटीया हकेड़रा मटूती है कि शबुर्कांस की संक्या अच्छा पतीशत है उसका आजके तारीक में एक भी नेशनल हुआ तो नहीं है काकसीराम झीह बहुजण समाग का पार्थी बनाई धीरा यह Core कि आपके पार्टी का होड़ पर से ठड़ गया है आपके पार्टी का नैस्टनल स्टेटस दर्थ क्यों ने किया है कि तो इस तरह से यह जो बात में आप लोगों को बता रहा है कि बात साथी और समझना वह जाना जरूरी है इस लिए यह बात समझा रहा है कि इस तरह से आज इस देश में पांच पांच नैस्टनल लेवल की पार्टिया अगेले ब्रामनों की रहेंगे भी नहीं बना सकते थे पांच पांच मना लिया कानून और समिधान के विरोद में जाकर बनाएं और इस तरह से मैं आपको बता रहा हूं कि ब्रामनों ने ब्रामन राज इस्तापित कर दिया और कानून और समिधान के विरोद में जाकर ब्रामनों ने भारत में ब्रामन राज इस्तापित कर दिया ब्रामुनों ने भारत में ब्रामंत्रा इस्तापित कर दिया मैं ये बात आपके सामने समूर के साथ बताता कोई कोई बात बगें समूर के नहीं कहता देखो नांनिंटीटीनाइड में ब्रफान मंत्री ते तो दोजार वाजपा चुनावा कांग्रेस ने चुनाव जीता फिर 2009 में चुनाव भी जेपी ने चुनाव जीता इसका मतलब है बीजेपी चुनाव हाती है तो कॉंग्रेस चुनाव जीता है कॉंग्रेस चुनाव हाती है बीजेपी चुनाव जीता है कॉंग्रेस ब्राह्मनों का गर बीजेपी की ब्राह्मनों का गर तो एक ब्राह्मन की पार्टी चुनाव जीता है तो दूसरी ब्राह्मन की पार्टी चुनाव जीता है दूसरी ब्राह्मन की बार्टी चुनाओं हाथी में नानिकी नाम का गदावा मेंगा पूछिपियां से बैठ जाता हूं कॉ मिन चाहइं है लुए तो भी नाम का अस्य का WAY यह दो ठीनाम का जाता है कि काशिराम ऑगनाता आसा जा अगर खू पी चुन कर आती है तो उसके पास हमारे ली जह है अगर कामरे चुन कर आती तो यह नागनाद है, इसके पाद भी जहर है, हमारे लिए, तो इसका मतलब है, हम जहर ग्रहन करते हैं, तो हमारा मरनाद आता है, नागनाद आता है, तो मरनाद आता है, साथ मरनाद आता है, तो मरनाद आता है, इसका मतलब यह है, कि एक ब्रामन जाता है, तो दूसरा ब्राम बारामन आता है, दुज़रा भॉणा बनाता है, बरामन राजीए स्टीर हो गया, पक्का हो गया मैंसेwałरात अग्ड़ात राम्बेट कर स्वीधान सेथिय। कि चुनाव में परिवर्थन होना चाहिए चुनाव में शांति पूर्ण तरीके से परिवर्थन होना चाहिए सविधान में दिखा है चुनाव होना चाहिए हो रहा है चुनाव में सविधान में दिखा है परिवर्थन होना चाहिए परिवर्तन कांग्रेश का ब्रामण के जगा के परिवर्तन में नहीं हो रहा है यह से तो ब्राम quickest देश make कायम हो गया है क्यूंबता है क्योंकि आपकी कोई भी समश्चा का समाधान नहीं हो रहा है अरे लोक तंत्र है भाई तो लोक तंत्र हैं तो लोगों की समश्चा का समाधान क्यों नहीं हो रहा है वो इसलिए नहीं हो रहा है क्यों की ब्राह्मनों ने ब्राह्मन्रार्ट स्थाकित कर दिया है। पुली स्टेशन में अगर आग यह भायार दाखल करने के लिए जाओ अगर हमारा कोई आगी राम पूजन राम राम वजद राम राम कृत राम इस फिर्ण राम प्रसाड राम आगे राम पीछराम अब्र हमारा आदमी को पीछे बीच में स्टीवीच मना दिया राम पलतर राम, यह आगे राम, पीछे राम, बीच में पलतर, होगे न उन्हें सैंडविज नहीं कराया। तो यह जो एक्जेंट्म के लिए बता राव आज़ाएं, इसलिए समझा रहा हो। तो यह कांगरे जाती है, तो मिजे पी आती है, तो कांगरेस आती है, दोनों के बीच में हमारा सैंडविज बना दिया गया है। हमारी किसी समस्या का समानात नहीं होता है, अगर राम पल्टन राम, राम पूजन राम, राम सिबरन राम, और यह जो राम राम करने वाले, जो हमारे लोग है, अगर, луч़िके, इसी, इसी ओ, वी, वाले औहों की बंडित कभी राम राम नहीं करता, दो बंडित जब आपस में मिलते हैं तो, नमस्कार पांडे जी, तो तिवारी जी करते हैं नमस्कार, नमस्कार तिवारी rozp समझ गहिंग है, प्राम्मन कभी राम का जैकारा नहीं लगाता है तो हम गधे लोग है तो हमारे लोगों को पुली चवकी में गया तो पुली चवकी का इंचाथ पूछता है क्या नाम है तो कॉलाता है दो डंडे मारने के बाद फिर उसको पूछो तो कॉंस्टेबल को बहुता है पूछो हां पुली चवकी में जो ग्रामन नाज भालत में स्ताफित कर दिया गया है वहां जो भायर हो आदा कर नहीं होता यह स्तिती है और उनके जगा अगर मान लोग कोई मुसल्मान का आदमी जाता है तो फिर तो पुलीस इंस्पेक्टर उसको पहले डालता है अंदर डालता है इसको पहले अंदर डालता है कि वंस्टेबल कुछता है कौन सी दारा में डालू साथ कोई दार लगाना पड़ेगा घर्टार के दोड़ी अंदर डाल चकते कोई दार लगाना पड़ेगा ना कहां कि सरकारी काम में हस्तक जता रवर तो जमानत्तों नहीं पाहर जाएगा जमानत्तों के वज़े तो और इस प्राह्प की वजह यह है कि देश में ब्रामंदराज इसलिए ब्रामंदराज इसलिए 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 लोगों को बता रहा है कि यह जो ब्रामंद राज इस ब्रामंद राज को हमको समझना पोचाना जरूरी है कुछ लोगों ने मुझे पूछा इस्राम जी देश का गर्धान मंत्री तो नरेंद्र मौदी पिछड़े वर्यका है ब्रामंद तो ब्रामंद राज मंत्री नहीं है तो आप कैसे कह रहे हैं रामंद राज है हमें तो समझ में नहीं आता आप क्या कह रहे है नहीं आभी समझा देता हूं जाद समय नहीं लगेगा आपको न समझ में नहीं आ रहा है, वामन में समझ में आ रहा है, अभी समझा दे नहीं है, जो नरंद्रमोदी पिछड़े वर्व का आजमी पथानमत्री है, यह ब्रामनों ने बनाया है, नरंद्रमोदी is not a real Prime Minister of India, he is a nominated Prime Minister, and nominated by Prime Minister, यह नॉमिनेटेड अम्रे की शप्त हैं, आपके समझ में नहीं आया होगा, देशी भार्षा में बताता हूँ, मैं किसान का वेड़ा हूँ, इसलिए मैं देशी भार्षा में आपको समझाता हूँ, गाउं का रहने वागा हूँ, और उधारण देने के लिए कुछ शब्दों का इस तरह से प्रयोग करना होगा, इसलिए सबसे पहले मैं बहेड़ाओं से माफी गाउं का आदमी शादी करके अपनी बीवी जो है साथा है, तो वो अपने बीवी का प्रीजर करवाता है कि ये मेरे बीवी जो है शादी शुदा, शादी करके ना है, तो जो वो कहता है कि ये शादी शुदा बीवी है, तो दूसरा आदमी उपुस्ता, ये कौन है, ये ऐस तो नरेंद्रमोदी एंसा इप्राम्हण का रखावा नौमी निविट समझ में नहीं आया, उसका देशी रत्र बताया, सब को समझ में आया, जो अंग्रीजी शब्द है, ये बावा सब अंबेट करने यूज किया, नौमी निविट, ये शब्द हमारे दोगों को समझ में नह पूर होकर देशी उधारंदे का आपको समझाना पड़ा ए ब्रामनों का रखावा प्रधानमंत्री है, नरेंद्रमोदी को, ए रखावा प्रधानमंत्री है, इसके सबूद के तौर पार, एको उधारंदे आपको पता रहा है, जो नरेंद्रमोदी प्रधानमंत्री बना, उसके पहला पहसला किया, क्या पहला पहसला किया, यो भी सी की जाकिया धल किंति नहीं हो, पुत्तों की होगी, कदे भडों की होगी, जानगरों की होगी, जनली जानगरों की भी होगी, मगर पिछडों की नहीं होगी कि जोड़ों की इस अलीग बोजी कि कोई संभावना नहीं तो इसलिए यह जो बात में आपको बता रहां हो यह द्रेंट्रमोदी के द्वारा पहला भैसला दूसरा भैसला तिनसोचवदा बच्चे पिछड़े वर कि आये आई पियर आयानिस अधिकाई बने लागवादु शात्री ट्रेलिंग इंस्टिट्यूट मसूरी में ट्रेलिंग होगा ट्रेलिंग कुरा हुगा कुरा होने के बाद इनको ओस्टिंग देने के लिए प्रदाग मुंत्री के पास पाइब गई क्योंकि कार्विक मंत्राद है रंध्री के पास पूस्टिंग के लिए पाइब गई पाइब जाने के पार उसने सारी किसाही पाइब अधर्थ कर दी तिनसोचवदा बच्चे में इसे एवी बच्चे को पोश्टे नहीं दी दूसरा सबोर ब्रामनुगा रठाव, तीसरा सबोर नरेत्र मोरे ने पिछ़गे वर्ग का जो कमीशन था रटकर दिया, अब भी कह रहा है कि मैंने मांदर में इसको सवेदानी उदर जा था, नज केंगे हैं और अधिक सवी दा मिअनई जा हैं और मेद सब्सक्रणा को सब्सक्राइबिया था, पा मेंगा कुट्टा नहीं पुझता तो अलू OBC को सब्सक्राइब जा दिया कमिशन को इनको कुट्टा पुझे का और मां तो दो चार कुट्टे ने पुझ लिया तो कुट्टे को वोड़ का निक अर्फ नहीं पुझ लिया कि अच्छे साथ साथ को भी इसाथ में अच्छे गरका निकार करीब दूर्बर के घर में यू कुट्टा रहता है या कली मुझे में भूने वाला चुट्टा रहता है का मला भूलनें वाले सभूल ऊक्ता है तिह उसे जाई जमी धान में आदमीं को पहले हैं कि तरफ सद्धा ता की विद रहे गा फ्लम vibes तो नरेंद्र नौनी ने वोवी सीकेय कमिशन को सवय धाली कर जा दिया कर रहा है रैज्सी एस्टी कमिशन को कोई पुटा नहीं कुटा फाल है क्लिश चेर्मन तुम्हारा नौमिनिटेट होगा। इन रहती जैसे नरेंद्र मौदी वैसे चेर मन भी कमिशंट नौमिटेड रखावदा और हो जाएका कि चव्था निर दिया अभी साड़े चार साल होगे नरेंद्रमोदी ने वह भी सी के विकास के लिए नया पैसा बजेट में नहीं दिया एक भुझेटमें पैसा देगे तो विकास होगा विशी के लिए बजिट में पैसा देगा बला एक नया पैसा नर्यंतर मोधी ने गंटे घंटे बाष्ट में लगे कि अभी पंद्रा आगस को थेड़ घंटा भाशन है उसके भाशन में विकास हो गया है उसके भाशन का विकास हो गया मगर पिछड़े वर्ग का विकास नहीं हुआ हो रहा है कि वकी अभीशन के विकास हो रहा है और और पिछड़े वर्ग में विकास नहीं हो रहा है OBC के बच्चे को वजीफा स्कोलर सिल्वी जाती थी साड़े चार सार रोगे OBC के खरीद के बच्चे को महामित्याज्या में पढ़ने के लिए एक नया पैसा वजीफा स्वरुचित नहीं है ने वोभी सी का ही प्रदान मंत्री और OBC के लिए नहीं माना जा सकता विर भी प्रदान मंत्री और OBC के विरव में फैसला कर ले वावां इक नहीं माना जा सकता बिर्भी प्रगामदंत्री फैसले कर रहा है ऐसे हमें बताया जा रहा है वावारिक नहीं है इस लिए इस बात को समझाने के लिए मैं आपको उधारत देता ताकि बात समझ में आ जाए एक गधे से गधा आदमी दूड़ो ऐसा होता नहीं है अगर धूंड लेते हुदारी तो कुछ भी होता है गधे से गधा अरे आपके इलाके पे गधा शब्द नहीं जबता है बुड़बक से बुड़बक आदमी धूंड़ो अब ऐसा होता नहीं है है मगर गुड़बक से बुड़बक आदमी घूंड लिया जाए और धुरबक के हाथ में फुरादी दे लिया जाए और बुरबक को कहा जाए तो पपाया क्वेर अपने हाथ से काट गोड़बबग आदमी क्या पिर रहा है इतना बड़बग नहीं है कि अपनीं चीजिए अपना पाकाड ले इतना बड़बग नहीं है इतना बुलबग नहीं है कि अबीजी का इप्रानमंत्री विरोध में वैसले कर रहा है इतना बुलबग नहीं है कोई थर्ड पार्टी है जो फैसले कर रही है उस थर्ड पार्टी का नाम पंडी जी है इसका मतलब यह है यह पंडीत लोगों का ब्राह्मन लोगों का रखा हुआ प्रधानमंत्री है सबूत के साथ साथ अगया इस सबूत से कुछ बात नहीं कहता हुआ कि कर दो हुआ जार चाल में बीजेपी चुनाओ नहीं पार गये थी थी तो कॉंग्रेस ने मर्मोहन सिंग नाम का उस्तराद था उसको ब्रादानमंत्री बनाया था मगर फैसले लेने का अरिकार मर्मोहन सिंग के पास नहीं थी तो कमी तो 67 ग्रूप अप्मिनिस्टर्स कमीटी के अंदर 63 ग्रूप अप्मिनिस्टर्स के चेर्मन अकेली प्रणों मुकर्जी थे और प्रणों मुकर्जी सारे प्रणों मुकर्जी लेते थे और उस निर्णय पर प्रधानमंत्री मनमोहन से ठप्पा लगाते थे इसका मखलब है मनमोहन सेंगी जी प्रामनों का नॉमिनिटेड प्रायमिनिस्टर्स था अब नॉमिनिटेड चाहर तो समझ में आगे ना अब तो दहरत नहीं पताना पड़ेगा ना अब समझ में आगे तो इस तरह से ए ब्रामनों ने इस सारा पावर जो है अपने नियंत्रज में लेगे रखा हुआ है और ब्रामन राज इस तरीके से आनून और समिधान के विरोद में चलाने का काम कर रहे हैं दो कि जन्के..... में आप पूयोद० कि बहुत हो और सोचल मेडिया में लेघंस सुनी जा है पसकी सोचल मेडिया पोबहूं कि इसा उल्फ हो भारत के जितने स्टेट है सारे स्टेट में देखा जा रहा है और भारत के बहाँ 34 देशों में देखा जा रहा है तो मेरे बहुत सारे मित्रवोग हैं उन्हों ने ये सुना देखा और सुना देखने के बार उन्हों तो मुझे कहा कि मैंसराम जी एक बाग आपको जरूर मानना हो तो मैंने उनको कहा है यह क्यों कह रहे हैं दो मानेगे यह क्यों कह रहे हैं तो मानेंगे मानने लाइब हो तो तो जरूर मानेंगे और ना मानने लाइब हो तो कोई भी बात नहीं मान जाएगी आप बताओ तो क्या मानने वारी बात कहां कि आपको मानना होगा कि देश में लोग तर्थ है मानते हो हो तो तुमारे मानने का सबुत आप नहीं जाते हैं तो उन्होंने कहा कि हमारे देश में सवीधान है, उन्हें कहा है, सवीधान में पात साल में एक बार चुनाओ होना चाहिए, ऐसा दिखाए, ताकि ये भी हम मानते हैं, आगे कहो, ताकि पात साल में चुनाओ होना चाहिए, तो चुनाओ होता है, क्या आप इस बात को नहीं मा हैं मगर मेरा सवाल यह है कि आप कहना क्या चाहते हैं क्या चुनाव माने लोगतंत्र कहना चाहते हो यह चुनाव माने लोगतंत्र को मानने के लिए राजी तहीं हो की को शुझ भूज रखने वाल आदमी चुनाव माने लोगतंत्र मनने के लिए राजीलません कि मैं आप Pros Back io ए कि लोगतंत्र दुनिया में आया है कि राजा शाहि का पंद ठुंत हुआ और लोग सकते हैं कि लोगतंत्र पर पर खड़ा है लोगतंत्र राजा शाहीं के रुट्यू शया पर खड़ा है इसलिए हमें रोगतंत्र समझने के लिए राजतंत्र समझना होता है राज तंत्र में क्या होता है राजा के नियंत्रण में आनून बनानी का निगात था वो अपने राज के लिए अकेला कानून बनाता था मुगलियांदम खुलिम आपने देखा होगा उसमें अगबर का रोल करने वाला उर्धिराज कपूर कहता है हर राजा के पूसे निकला हुआ हर अलफास इनसाफ है हर राजा के पूसे निकला हुआ हर अलफास इनसाफ ही माना जाता है के वर अगबर नहीं जो ही राजा होगा इसलिए के राजा को अपने राज का कानून बनाने का अरिकार होता है और अपने राजय के लिए अकेडा कानून बनाता था नमर दो बनाय हुए कानून पर खुद अमल करता था या अपने हेंचमें हारी हारी करने वाले दोगों से अमल करवाता था यह अधिकार भी उसी के नियंत्रम में था तीसरा अधिकार राजय अपने राजय का चीव जस्टीस होता था वोदे ही चीव जस्टीस होता था फिर चौथा अधिकार राजय के राजय में खबरे लिखने का और इधियास लिखने का सारा अधिकार राजय के नियंत्रम में होता था एक चार प्रमुख अधिकार राज तंत्र में अकेले राजा के नियंत्रन में होते थे और इसलिए राजा का जो राज था उसका नाम था एक अधिकार राजा का जाता था एक अधिकार जब ये राजा शाही खत्म होई लोगतंत्र आया लोगतंत्र में क्या हुआ जो राजा के पास कानून बनाने का अधिकार था वो एलेक्टेट रेप्रसेंटेट यो विलायर और सांसतों को कानून कानून बनाने का अधिकार मिला जो चुने हुए प्रतिनिदी होते हैं हो गया पैडिकार इसका मतलब है राजां के अपास जो कानून बनाने का अधिकार था अलोगों के चुने हुए प्रतिनिदी को अधिकार मिला तो राजां के पास कानून पर अमल करनी का अधिकार होता था लोगतंत्र में अगर हम भारत का लागर ले ले बारत के सविखान में संदलोग शेवा आयोग के बारां परिक्षा होती है और इस परिक्षा में IAS IPS IAS अदिकारी को परिक्षा में वेरिंट में जो पास करता है वो पास किया हुआ आलमी आयएस IPS IAS बंता है फिर उसको दो साल का ट्रेणिंग दिया जाता है त्रेणिंग में उसको कहा जाता है कि यदि मंत्री कानून और स्विधान के विरोद में जाकर तुम्हें अमल करने के लिए कहे तो मंत्री की मात मानना तुम्हारे मूपर बंधनकारत नहीं है कानून का राज हुता है कानून पर अमल करने के लिए अधिकारी कारियप आदिकार में रखे गए हैं तो राजा के पास कानून पर अमल करने का अधिकार होता हां वो अधिकार कोड़ जनता के मौलिक अधिकारों को ध्यां में रखते हुए केत्र सरकार राज्य सरकार के विरोध में फैसले लेते हैं राजा शाही में राजा ही जिप जस्तिस होता था तो जुरी शेरी उनके नियंदर में होती थी लोग तंत्र में जुरी शेरी जरकार के नियंदर में नहीं होती है भब रिखने का अधिकार राजात के पास अपने राज़ें पें होता था आभ अर्टिकल 19 तहब पर स्कीशन के तहब भड़े और इतिहास लिखने का अधिकार मौली के दिकार बनाया गया और लोगों को इतिकार दिया गया और मेडिया हो किसी विवाजत के स्टानतपर करा है राजाशाही में एक अधिकार होता था दोत्तंत्र में सत्ता का भिभाजन है सत्ता के भिभाजन पर दोकतंत्र खड़ा है समझ लो अको लोकतंत्र समझा रहा है गुद्धशन को इतना बताया गया चुनाव माने लोगतंत्र नहीं है लोगतंत्र क्या है बता रहा हो राजा शाही में एक जीवन प्रनाली होती थी लोगतंत्र में दूसरी जीवन प्रनाली है अलग है और यह सप्ता के इतिवाजन पर खड़ा है एक आधिकार के इतिवाजन पर खड़ा है लोगतंत्र क्या हुआ भाद में चलो उसको भी सबुद के तौर पर पेश करें और क्या आपको पता जाए दो हजार में जो समा का चुना हुआ ब्राह्मों के पार्टी के 375 सांस सब्सक्राइब कर गए हो गया है रामनों का कब्जा हो गया है रामनों के आधार पर पार्लामेंट पे कोई भी कानुन बनाए जा सकता है उनके पास नौ सीटें जादा अज़क हो जाता है उनके पांट त्रिंडेट सॉटी सिट्टी नमर बो कालियो का आई आई पी एस आयरा डिकारी मैं तो हजास सोला में शरत जी के घर में चरद्यारों जी के घर में उन्होंने मुझे कागद दिया और कहां एक आट आगा कि मंत्री को सवाल पूछा तब मंत्री ने लिकित जबाब दिया क्या है इसमें पड़े लिए देखा तो इसमें 79.2% प्रतक सेड़ी के अधिकारी प्राम हर दस सबूझे जादी के लोगता थाक्रों के आधा परसेड़ी एक परसेड़ी एक परसेड़ा नहीं इने ग्टस गशीर नहीं किया, ठाफुर राजफुर के भी अधिकार पर अतिकर्मन किया। वाइशो के भी अधिकार पर अतिकर्मन किया। कि अगर थातुर को राटुर को जट्रिय को रिजर्वेशन की मात करते हैं तो मैं पहला आदमी रहूंगा कि थातुर को राटुर को पोधी उनके संक्या के अनुबात मेरे दुद्रमेशन दिया जाएं जितनी जितनी जिनकी संक्या भारी उतनी उसकी स्वावीदारी वोनी चाहिए हम तो इस सित्ताम के समझत है वहिचू को भी होनी चाहिए हाद राट नोग ब्रामनों जो मरमों भी हैं मैं उनको साागी ना चाहता हूं उपदगा को पैसा चाहत नहीं करता है करता सदस्थ देता हूं के अंहीं आहन सोनने माला नहीं है जब्रामनों का पिछवत्त बनोगे डोगों को मां करनी चाहिए यह अमारी सथ्स्ख्या पास में हमारे सांसर होने चाहिए हाएS IPS IRS अधिकाली होने चाहिए और होने चाहिए हमारी होना चाहिए हम लोग उनका समथन कई साथियो आपको भी बोलते वर ध्यां रखना चाहिए कि हम जब पचासी का नाला लगाते ना तो बंद्रा को अलग करते हैं मगर मैं ऐसा मानता हूं कि बोलने के लिए केवल रामनों को साड़े तीन परसेंट की बोलते रहो पचासी की बोलने साड़े तीन परसेंट को जो कि मारे महारत का में बहुत बड़ा हितिया हस्कार राजवाडे नाम का ब्राम उसने लिखकर रखा बहुत थालगात लिखकर रखा उसने रिखा ब्रामन ही वास्तविक्षाशक्वर्ग होता है ब्रामन ही वास्तविक्षाशक्वर्ग होता है चट्रिय और वैश को ब्रामनों को शाचक वर्ग बनाने में केवल साहयता देते हैं, आजाद भार्द में, ब्रामनों को च्छत्री और वैच शायचक बनाने में सहायता देनी के काम कर रहे हैं इसका मतलब है च्छत्री और वैच के वल पिछलग को ब्रामनों के बरेव हुए है इससे उनका भ़ला नहीं हो साथ्यों दूसरी अहिंतात मैं आपको बताना चाहता हूं क्योंकि यह जो जुड़ी शीरी में तो कारिपालिका हो गई आए अब तीसरा पीलर है लोगसंत्र का जुड़ी शीरी उसमें 97 रामन आज के हाइपोर्ट सुप्रिंपोर्ट के जुड़ी शीरी में काम है दीपक जुड़ी शीरी में चौथा में चौथा पीदर है वेडिया दिल्ली में युगेंद्र याद्यों ने सर्वेक किया 97 पर से पत्रकार ब्राम्भन और तस्सम उचे जाती के लोग हैं मगर जो उचे जाती के हैं वो तो केवर पिछलग हो है आइनकी कि प्राह्मण ही वास्तोई करता लगता है इस लिए अगर वच्छा प्राइप नहीं हो जादा ज़रूरी है इस लिए इस लिए बात में आंको को समझा रहा हूं कि युड़ी शीरी पर भी ना संसरे चौथा प्ज़र है मेडिया में में चार्त कार्वेडिया है एक निग्यामी मेकंट अचीन प्रिंट मेडिया अचाज्ट हो जिस्था है वोकल विडिया जैसे मैं माइक पर बोला भाशा का उभ्यों कर आए इस देश में साड़ी साथ अजयाद बोलिया बोली जाती है बोलिया मगर बोली की कोई स्क्रिप्ट नहीं है लीपी नहीं है कि ब्रामन घ्रतवाशा बोलता है घ्रतवाशा ही लिखता है उसको शाचल में माननेता है हमारी को इन इसका मतलब है तरह से लोगतंद्र चाहत अंद्र हें, यह का है, और वाहतहु पर कर्द युक्छा कोज confirm dif 이상 cream cud. बेष्ड की जार लोगतंद्र के प्रावांट कानुटी और वाहतन। नॿहएं से डाविशम चातरणाव पिडर नंद्र प्री हम संथान। कि जाकर अगर चारुपी रफतर रामन का कप्चा हो गया है तो यह रोपसंत्र का इन कि पुराओं माने रोपसंत्र थोड़ी होता है कि यह तो ब्रामन संत्र है यह सारा रामन कंत्र उन्होंने लागु कर दिया पहले रामन राज लागु किया और बाद में रामन राज के लोगों ने लोगतंत्र को भी खत्व कर दिया और देश में रामन कंत्र लागु कर दिया इस वज़े से क्या हो लाया है सडूलकास कि शमच्य लगातार लगा ठैके जिन समच्याओं का समाधान हो गया था वो समच्य का समाधान हो गया था रेजर्वेशन खत्म करके नए सीरे से पैदा हो गया था नए सीरे से फिर समच्छा पैदा हो गया था किसामों की हाथ मक्तिआय शुड़ों ही ऐसे हगा ज्यम्च्छा की समस्वा करके होubenे बल्कि समच्छाओं का संग्रक किया और समस्षा लों का संचे और इसलिए देश में शदुर्कास के लोग लड़ रहे हैं कि मोड़ रहे हैं शारी नोब य कोड़ रहे हैं ओवी के लोग रहे हैं किसान लोग गड़ रहे हैं मुस्लिम सीख, इसाइ, गुदिस, जैन, गुलाय लग रहे हैं सभी के सभी लग रहे हैं सभी के सभी क्यों लग रहे हैं क्योंकि सभी के उपर अम्याय हो रहा है सभी के उपर अम्याय हो रहा है इसलिए सभी के सभी लोग लग रहे हैं जो लग रहे हैं उनकी संख्या पचासी परसेंट है और इनके उबर अन्याय करने वाले की संख्या सानिती परसेंट अन्याय कर नहीं सकते अत्याचार कर नहीं सकते नाहिसापी कर नहीं सकते कर रहे हैं क्योंकि ब्राम्भान 14 अगस 47 तक भारत का शाशत्वर्ग नहीं था अंग्रेव 14 अगस 47 तक भारत का शाशत्वर्ग था 15 अगस 47 से ब्राम्भान भारत का शाशत्वर्ग हो गया है प्राम्मन भार्वत का शाशकवर्ग हो गया है सता में परिवर्दर होता है शाशकवर्ग में परिवर्दर नहीं होता है उसके नियंत्रण में प्यारा बिर्थी है बॉर्डर सेकूर्टी फोर्स है एसार की है जीयार की है पुलीस है इस सारा पुर्ट उसके अपनी अंत्रण में है ब्राह्मान साड़ी की पर से हमारे उपर अध्याचा कर नहीं सकता पुलीस के द्वारा करवाता है पुलीस के द्वारा करवाता है क्योंकि उसके नियंत्रण में पुलीस को से उसके द्वारा नियंत्रण करवाता है अध्याचा करवाता है इस ये विद्वाव मनभात का शाष्यक पर रहे है साथियों और यदि इसमें आप परिवर्तन करना चाहते हो क्योंगी तो परिवर्त पंगरना चाहते हो, तो पचासी परसेंट लोग लड़ रहे हैं, पचासी परसेंट इनकी संक्या है, वो जो लड़ रहे हैं, जिनकी संक्या पचासी परसेंट है, तो अन्याय नहीं होना चाहिए था, अत्याचार नहीं होना चाहिए था, नानिसा भी नहीं होनी चाहिए थी, बगर हो रहा है, क्यों हो रहा है? सबी दो अलग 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 को छोड़ देता है कि प्यम्सलमान को छोड़ देता चाहिका को कहटता each साभी 85 को सामश नहीं पिर्टा है अलग-ज़रám कर के पीठता है अगर आप इसी तरह से अलग-अलग लटते नहों गे ज़रो पिटायी दिलोटे निखवा कि अलग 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 लड़ते रहोगे तो पीछे समय में पिटाई हुई आगे भी आपके पिटाई होगी तो उपाय क्या है उपाय है सारे 85 लोगों को एकता होना होगा एकता होना होगा इससे 85 एकता नहीं होगा इकता करना होगा होना होगा कहने से थोड़ी होगा करना होगा और इसलिए बहुजन क्रांती मोर्चा एक प्लैक्फॉम है कि संगतन नहीं है तो इकता करने का तरीका क्या है तो पाच हजार तसीर में आप संगतन मांसे भार्त मुक्ति मोचा के और संगतन के लोगों को बोल दिया गया कि आप माइक्रो लेवल के संगतन दूड़ो में संगाटन डूंडो अगर एंगाउन तरसीर में 50 संगाटन मिले 252 ग नाक संगाटन संगाटन इसक तो संगाटम हो जाएगे 5 लाग मिनिमम ढाइदा, और मैंजिमम पाच लाग संगटन इकटा हो जाएगे, तो इस दिए बहुत्यक्राइंति मोचा के दौरा, परिवर्त न्याता के दौरा, तशिदों में कम से कम पचाश संगटन और मैंजिमम सों संगटन इकटा करने का प्लाज बनाया, कैसे बना कैसे इकटा आएंगे कारेकरम बनाया common minimum pro common maximum program नहीं मन सकता हर संगटन अपनी हर मान नहीं मना सकता अगर सीख कहे मुसल्मान को तो मुसल्मान हो जा मुसल्मान नहीं मने मुसल्मान सीखो को कहे कि तु हमारी मान ले तूम सर्मन हो जा तो सीख नहीं मानेगा इसलिए क्या करना होगा तो मैक्सिमम नहीं मिनिमम प्रोग्राम के अगर हम संगड़नाओं के मिनिमम मुद्धे जो है अगर इकटा कर ले तो सारे मिनिमम मुद्धो पर सारे पचासी परसें लोगों को इकटा किया जा सकता है इसलिए हमने यहां पीछे पर्चा पड़ा इस पीछे में यह मुद्दे दिये हुए इसारे मुद्दे शरुलकास के मुद्दे हैं मौस्क बैकवर्चुलकास के मुद्दे हैं एक्स्टिम बैकवर्चुलकास के मुद्दे हैं शरुल्टाइप के मुद्दे हैं नॉमिडिक टाइप के मुद्दे हैं बीसी के मुद्दे हैं ओवीसी के मुद्दे हैं इसान के मु के मुद्धे हैं मुसल्मान के लिए कृच्चन के लिए साइं के लिए जैन के लिए को और लोगों को जो सर्लढने वाले लोग हैं तो पूछो कि उने साथ रही हो कि अध donut कि साल से तुम कितने रही हो तो कि इतने प्रिफाट बात मान लाव pills कि तो नहीं मानी गई नımız जिद्वार को सोचा तो सूच में घाज कि इतने साथ से नहीं सोचो इंग नहीं है क्यों wil gonna be ini क्योंकि आपकी ताकत है इप छोटी चोटी दावर आप हिता तेस्य कुछ दंड़ा लेगा है जिएखे चांजारा को इपको पता था मैं वाशिम जीरे में गया वहां के कालेकरता को श्यादा जो आगे कालेकरता में क्या वारे चाहिए का कि 46 चाहिए जिए 26 और गूराइटा किया 46 ओर्गनाइजिएशन के लोग यहां नहीं दिए तो ऐसा हो सकता है क्योंकि ये काम से करेगा हो सकता है क्यों वांग से 549 तीरों में काम करने वाला सकता है तो चोटे-चोटे संगटन है उनको लगेगा इतना बड़ा संगटन अपनी साथ में देकर चलना चाहता है तो लोगों का हवस्ला बढ़ेगा वांग से भरत्मुक्ति मोचा की लोगों को पहित करना चाहिए वांकार छोड़ देना चाहिए कि हमसे बहुत चोटे संगटन की सब्सक्राइब करता हो जाएंगे अगर करता हो जाएंगे और एक करोड़ करता हो गए एक करोड़ लोगों के एक परिवार था सब्सक्राइब करता हो जोड़ जाएंगे और पांच करोड़ लोग अगर दो चार पांच साल जैसे हमने दो हजार चोबीस तक का दिल्दा पिक्स किया है तो हजार एक्षामी वईवर्तन याक्रा चुरू है तो हजार चोबीस तक छे लाख गाउं पे संगटन बनाए जाएगा और जोड़कर एक शक्ती का निर्मान किया जाएगा इस से क्या होगा अगर एक काईकरता उसका परिवार तो होगा एक करोड़ से लेकर पांच करोड़ लोगों तक प्रभाव पड़ेगा अगर उन्होंने आपने लोगों को बातायार किया तो तो ये 25 क्रूड लोगों का संदेश पहुत जाएगा और 25 क्रूड लोगों का इस देश में जनाम दुना निर्मान हो गया तो सातियों हम लोगों तो वरामनवादी लोगों ने जो गुनाम बनाया है हम लोग आजाद हो सकते हैं अगर हम आजाद हो गये तो फिर हमारे आजादी में हम अपने भविश्यका फैसला लेंगे, आज क्या हो गया बैका है? आज अड़वियारी अड़वानी, नरित्रमोदी हमारे भविश्यका फैसला करने हैं हमारे हाद में होगा और जब भी ऐसे होगा तो ही हमारी समझ्चा का समाधान होगा नहीं तो समझ्चा हमारी समझ्चा हमारी और समझ्चा करते हैं वह समाधान नहीं किया करते हमें अपने हविश्य का फैसला पुद लेना होगा तो जाकर कि यह परिवर्तन होगा ऐसा करने के लिए साथ सयोग करोगे इस आश्वर उश्वास के साथ आपकी बाद्यान से सुनी इसके लिए आभाद धन् झाल